Hello guys, I hope that all of you are well. तो आज हम पढ़ेंगे Adam Bede, जो कि एक नॉवल है written by George Eliot. George Eliot name से ऐसा लग रहा है जैसे कि ये एक मेल है, बट ये क्या है, ये एक फ़ीमेल है और इनका ओरिजिनल नेम था मैरियन इवेंस और इन्होंने पेन नेम यूज़ करा था George Eliot, ठीक है। और इनका ये वाला नॉवल पब्लिश हुआ था इन 1859 में। कब पब्लिश हुआ था? 1859 में। Adam Bede लिखा किसने है? George Eliot ने, और इनका ओरिजिनल नेम क्या है? मैरियन इवेंस, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो फुल नॉवल जो है इसमें लव ट्रायंगल चलता रहता है, ठीक है। और इस नॉवल के जो हीरो हैं वो हैं Adam Bede, तो मीन्स कि हीरो के नाम पे ही इस नॉवल का जो नाम है वो पड़ा है। तो let's start, इस नॉवल को शुरू करते हैं। तो इसमें क्या है, सबसे पहले एक हीरो है जिसका नेम है Adam Bede, ठीक है। Adam Bede जो है इस नॉवल के हीरो हैं और ये एक लड़की से प्यार करते हैं, ठीक है। जिस लड़की से ये प्यार करते हैं वो बड़ी ही खूबसूरत लड़की है और उसका नाम क्या है, उसका नाम है हैटी सोरेल, ठीक है। उसका नेम क्या है, हैटी सोरेल, जिससे ये प्यार करते हैं। और और ये जो मोहतरमा है ये दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं, बट ये जो हैटी सोरेल है ना, ये Adam Bede को बिल्कुल भी लाइक नहीं करती, ये इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। बट Adam Bede जो है वो हैटी सोरेल से लव करते हैं, प्यार करती हैं। अब हैटी सोरेल जो है वो किसी और से प्यार करती है और जिससे हैटी सोरेल प्यार करती है उसका नाम है कैप्टन आर्थर टॉनीथ्रॉन, ठीक है। और ये सारे लोग कहाँ पे रहते हैं, हेस्लॉप पे, ठीक है। कैप्टन आर्थर जो है ये आर्मी के मेंबर हैं और इनका एक हाथ टूट गया है तो ये यहाँ पर रहने के लिए आए हैं। हैटी सोरेल तो इस बंदे से प्यार करती है, बट ये बंदा हैटी सोरेल को क्या करता है, सेड्यूस करता है, ये हैटी का यूज़ करता है, ये उससे प्यार नहीं करता। एडम हैटी को समझाता है, बट जो हैटी है वो एडम की बात पे ध्यान नहीं देती और जो आर्थर एंड पे इसको छोड़ देता है हैटी को, ठीक है। एडम और आर्थर की फ़ाइट भी होती है और एडम जीत जाता है वो फ़ाइट। तो तभी जो आर्थर है वो एडम को बताता है कि वो हैटी से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता, वो तो हैटी का सिर्फ यूज़ कर रहा था, उसके साथ वो फ्लर्ट कर रहा था। तो इस बात पे एडम फिर आर्थर को बोलता है कि तुम लेटर लिख के दो कि तुम हैटी से प्यार नहीं करते और तुम उसे छोड़ रहे हो। तो जो आर्थर है वो वैसे ही करता है, वो लेटर लिख देता है और जो एडम है वो ये लेटर हैटी को दे देता है।
तो हैटी को पता चलता है कि आर्थर उससे प्यार नहीं करता था। अब हैटी जो है एडम की तरफ जाने वाली होती है, तो तभी हैटी को ये पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। फिर वो आर्थर को बड़ा ढूंढती है बट उसको वो नहीं मिलता, वो डिसअपॉइंट हो जाती है और फिर वो एक मतलब खेत में जाती है और वहाँ पे वो एक बच्चे को जन्म देती है। तो वो क्या करती है, उस बच्चे को एक पेड़ के नीचे दफना देती है। फिर वो वापस आ जाती है तो थोड़े टाइम बाद वो फिर से उस बच्चे को देखने के लिए वहाँ पर जाती है। बट जब वो वहाँ पे जाती है अपने बच्चे को देखने के लिए तो वहाँ पे एक कांस्टेबल होता है, तो वो हैटी को पकड़ लेता है और हैटी पे जो इन्फेंटिसाइड है उसका इल्ज़ाम लगता है और इसको फांसी की सज़ा हो जाती है। इसको अरेस्ट कर लिया जाता है बट इसको आर्थर जो है वो बचा लेता है, तो इसकी सज़ा कुछ कम हो जाती है हैटी की, ठीक है। तो अब क्या है, अब एक और लड़की आती है जिसका नाम है दिना मॉरिस। वो कज़न है किसकी, हैटी की। तो अब वो जो कज़न है वो प्यार करती है Adam Bede से और अब यहाँ पे एक लव ट्रायंगल शुरू होता है। Adam Bede का एक भाई है सेठ बीड, वो सेठ बीड भी प्यार करता है दिना मॉरिस से, बट अब जब सेठ बीड को ये पता चलता है कि दिना मॉरिस तो प्यार करती है Adam Bede से, तो वो अपने प्यार की कुर्बानी दे देता है। तो एंड पे क्या होता है, एडम और दिना मॉरिस दोनों की शादी हो जाती है, ठीक है। और फिर जो सेठ बीड है ये भी इनके साथ ही रहता है और एडम और दिना मॉरिस के दो बच्चे भी होते हैं। इसी पे ये जो नॉवल है वो ख़त्म हो जाता है। I hope कि आपको अच्छे से इस नॉवल की समझ आ गई होगी। एंड प्लीज़ अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe it. Thank you.